इन दोर में वंदे मातरम मिशन के तहट यूक्रेइन से 145 यात्रियों को लेकर आज एर इंडिया का विशेश विमान लैंड हुआ जिसके बाद स्वास विभाग द्वरा सभी यात्रियों की स्क्रिनिंग कराई गए जिसमें कोई भी यात्री कोरोना के सिम्टम्स वाला नहीं पाया गया जिसके बाद मौके से ही इन यात्रियों का इपास जारी कर इन्हें उनकी ग्रह जिलों में रवाना किया गया सबी यात्रियों को अपने अपने ग्रेय जिलो में ही क्वारिन्टाइन करा जाएगा साथ ही फ्लाइट में आने वाले इंदौर जिले के 39 लोग शहर में ही प्रिशासन्द वारा होटल सूर्या में इंस्टिटूशनल क्वारिन्टाइन किया गया आज सुबह 5 बच कर 20 मिनट पर वंदे भारत मिसन की तहत इंदौर एरपोर्ट पर एर इंडिया की फ्लाइट आई जिसमें 144 यात्री इंदौर एरपोर्ट पर उत्रे इन में से 29 यात्री इंदौर के थे जिनको गवर्मेंट आफ इंडिया के निमानुसा इंस्टिटूशनल क्वारिन्टाइन होटल सूर्या में कराये जाएगा साथ ही आन्य राज्यों के भी यात्री इसमें पाये गए जो 36 गड़ महराष्ट यों गुजरात के थे साथ ही मध्यप्रदेश के भी विभीने जिलो के यात्री इस विमान से इंदौर एरपोर्ट पर उतर है यह सभी यात्री अपने अपने निर्धारित जिलो में गवर्मेंट आफ इंडिया के निमानुसार इंस्टिटूशनल क्वारिन्टाइन कराये जाएगे